Shri Sitaram Gopal Raju motivational video के लिए मैं उत्तम नारायण पांडे। हम सभी देवी देवताओं की अपनी श्रद्धा, अपनी भक्ति, अपनी बुद्धि के अनुसार पूजा करते हैं, लेकिन शास्त्र सम्मत पूजा से संबंधित विधान क्या है? किस देवता की कैसे पूजा करें, किसकी मूर्ति रखें, शुभ कार्यों में किन की पूजा करें, किसकी कितनी मूर्ति रख सकते हैं, कैसे पूजा करें, इस संबंध में अनेकानेक प्रश्न आते रहते हैं। तो उन अनेकानेक प्रश्नों में से कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न लिए हैं जो सार्वभौमिक हैं, सबके लिए लाभकारी हैं। एक प्रश्न है कि किसी भी मंगल कार्य में, किसी भी मुख्य कार्य में हम किन देवताओं की पूजा करें। मत्स्य पुराण का वचन है कि आदित्यम गणनाथम च देवीम रुद्रम च केशवम, यानी सूर्य भगवान, गणेश जी, दुर्गा जी, शिव जी और विष्णु भगवान, ये जो पंच स्वरूप हैं ईश्वर के, इनकी पूजा सभी कार्यों में करनी चाहिए, यानी सर्वकर्मसु पूजयेत, सारे कर्मों में इनकी पूजा करें। एक प्रश्न ये है कि घर में क्या केवल एक मूर्ति रख सकते हैं अपने इष्ट देवता की? देखें, अत्यंत उच्च कोटि का कोई साधक है तो उसकी तो बात मैं नहीं कह रहा, लेकिन शास्त्र मान्यता है कि एका मूर्तिर्न संपूज्या, यानी कल्याण चाहने वाला जो गृहस्थ व्यक्ति है वो केवल एक मूर्ति की पूजा न करे, कुछ अधिक मूर्तियां होनी चाहिए। हाँ, ये मैं कहूँगा बहुत अधिक भी घर में ना रखें एकदम, क्योंकि शोपीस जैसी मूर्तियां ना बना लें। इतना ध्यान रखना है कि देवी देवताओं की मूर्ति कोई सजावट का सामान नहीं है। उतनी ही मूर्ति रखें जितने का आप सम्मान कर सके, उतनी ही फोटो रखें जितने का आप सम्मान कर सके। अच्छा, आ, घर में दो शिवलिंग ना रखें, तीन गणेश भगवान की मूर्ति ना रखें, दो शंख एक जैसा ना रखें, दो सूर्य भगवान की प्रतिमा, तीन दुर्गा देवी की मूर्ति, दो गोमती चक्र और दो शालिग्राम की पूजा एक गृहस्थ व्यक्ति को नहीं करनी चाहिए। आप चाहें तो या तो इनसे संख्या कम कर दें या तो इनसे संख्या बढ़ा दें। एक विषय ये भी है कि घर में अगर शालग्राम या बाणलिंग, यानी जिसको हम नर्मदेश्वर कहते हैं, इन दोनों को हम रखना चाहें तो रख सकते हैं। हाँ, रख सकते हैं, विधि निषेध का पालन करते हुए रख सकते हैं, लेकिन इनका विशेष पूजन अर्चन करते रहें। अच्छा, घर में शैलिम दारुमयीम हैमीम करके जो वृद्ध पराशर का वचन है उसके अनुसार पत्थर की, लकड़ी की, धातु की मूर्ति जो हो वो घर में रखनी चाहिए। अच्छा, घर में चल प्रतिष्ठा और मंदिर में अचल प्रतिष्ठा होती है। और एक विशेषता ये है कि मान लीजिए किसी ऐसे देवता की आपको पूजा करनी है जिसकी मूर्ति, यंत्र, चित्र आपको नहीं उपलब्ध हो रहा है, तो उसका विकल्प ये होता है कि गंगा प्रवाहे शालग्राम शिलायाम च सुरार्चने, ठीक है, द्विज पुंगव नापेक्षे आवाहन विसर्जने।
यानी गंगा जी में, शालिग्राम शिला में और शिवलिंग में किसी भी देवी देवता का भाव करके अगर आप पूजा करें, मान लीजिए आप गंगा जी में ये भावना करें कि मैं शिव जी की पूजा कर रहा हूँ, ये जो पूजन सामग्री अर्पित कर रहा हूँ ये शिव जी को अर्पित कर रहा हूँ, तो वो शिव जी को ही प्राप्त होता है। तो गंगा जी में, शालिग्राम शिला में और शिवलिंग में आप किसी भी देवी देवता की पूजा कर सकते हैं, उसका जो पुण्य है वो आपको प्राप्त होगा ही। ऐसे ही एक प्रश्न तुलसी जी के संबंध में आता है कि तुलसी को कब तोड़ें कब ना तोड़ें। देखिए, मंगलवार, शुक्रवार और रविवार, इन दिनों में तुलसी जी को आ, की पत्तियां ना तोड़ें। द्वादशी, अमावस्या और पूर्णिमा, इन तीन तिथियों में ना तोड़ें। संक्रांति और अगर आपके यहाँ शुद्धि है यानी जनना शौच या मरना शौच है, तो इनमें तुलसी जी के पत्ते को ना तोड़ें। हालांकि एक नियम ये भी है कि अगर आपके घर में शालिग्राम जी हैं और शालिग्राम की पूजा के लिए बिल्कुल तुलसी के पत्ते नहीं हैं, तो निषिद्ध तिथियों में भी तुलसी तोड़ी जा सकती है, लेकिन वो विशेष परिस्थिति है केवल और केवल शालिग्राम की सेवा के लिए। आहनिक सूत्रावली में इसका प्रमाण भी मिलता है, तो इस चीज का आपको ध्यान रखना है। अच्छा, इसी तरीके से बिल्व पत्र के तोड़ने का भी निषिद्ध काल होता है। चतुर्थी, अष्टमी, नवमी, चतुर्दशी और अमावस्या, संक्रांति और सोमवार, इन तिथियों पे आप बिल्व पत्र को भी ना तोड़ें। अब ध्यान देना है, अगर आप नित्य शिव जी को बिल्व पत्र अर्पित करते हैं तो आप इन तिथियों के पहले ही, मान लीजिए आपको सोमवार को चढ़ाना है तो आप रविवार को ही तोड़ के रख लें, या विष्णु भगवान को तुलसी जी अर्पित करनी है तो जिन तिथियों का निषेध है उसके पहले ही तोड़ के रख लें। तो इस तरीके से अगर आप पूजन में इन चीज़ों का ध्यान रखते हैं तो आपको विशेष लाभ होता है। क्योंकि देखिए, शास्त्र की मान्यता है कि विधि जितना महत्वपूर्ण है उससे अधिक महत्वपूर्ण निषेध है, यानी क्या करना है से ज़्यादा जरूरी होता है क्या नहीं करना है। तो आशा करता हूं कि आज का वीडियो आपके लिए लाभकारी होगा। सीताराम।